शनि मार्गी हो जाने वाले हैं। अभी तक शनि वक्री थे, सिंह राशि के जीवन में बड़ा आंधी, बड़ा तूफान, उथल पुथल चल रही थी, क्योंकि सप्तम दृष्टि से शनि सिंह राशि को देख रहे हैं। तो सिंह राशि वालों को इसका जवाब नहीं मिल पा रहा कि मेरे करियर में रुकावट क्यों, मेरे कार्य क्यों नहीं बन पा रहे हैं, मेरे जीवन में इतनी बड़ी प्रॉब्लम क्यों आ रही है, बल्कि मेरे पे साढ़े साती भी नहीं चल रही है और मेरे ऊपर कोई ढैया भी नहीं चल रही है, कोई भी ज्योतिषी सही प्रकार का जवाब क्यों नहीं दे पा रहा है। तो सिंह राशि देखा जाए तो बहुत अच्छी राशि होती है, निडर राशि होती है, आत्मविश्वास से भरी टैलेंटेड राशि होती है, लेकिन ग्रह नक्षत्र का प्रभाव के कारण बहुत बार सिंह राशि वालों को हानि भी उठानी पड़ जाती है। और जैसा कि इस समय दो ढाई साल से सिंह राशि वाले महसूस कर रहे होंगे कि उनको हर काम में बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ रही है, क्रेडिट भी किसी और को मिल रहा है, बहुत अच्छी सफलता सिंह राशि वालों को मिलने रही है। कारण शनि की दृष्टि आपके ऊपर है और सप्तम दृष्टि भी ढैया के समान ही होती है, इसलिए आपके ऊपर आप प्रत्यक्ष ढैया का प्रभाव चल रहा है, इसलिए आपके दिन बहुत अच्छे नहीं है दो ढाई साल से वो भी। तो अब क्या है कि शनि मार्गी हो जाएंगे और कहीं ना कहीं अप्रैल 2025 में शनि कुंभ राशि से निकलने के निकल ही जाएंगे और मीन राशि में प्रवेश कर जाएंगे। कहा जाता है, कहावत भी है, जाता जाता शनि बहुत कुछ दे के जाता है या बहुत कुछ लेके जाता है। तो सिंह राशि पे क्या प्रभाव रहेगा जाते जाते शनि का, और साल 2025 का आगाज भी हो रहा है, साल 2025 का पहला चरण मान के चलिए शनि से ही प्रभावित है। तो कहीं ना कहीं शास्त्र में लिखा है सप्तमे शनि मार्गी विजय सिद्धिदायका, यानी कि सप्तम में जाते जाते शनि आपको विजय देगा। आप जो चीज के लिए मेहनत कर रहे हैं उसमें आपको अच्छा रिजल्ट देगा। जैसे कि जो वाद विवाद जीवन में चल रहा है, कोर्ट के सरकारी दफ्तर के चक्कर किसी काम के लिए आप लगा रहे हैं, तो उसमें अब आपको विजय प्राप्त होगी, आपके काम सफल होते हुए नजर आएंगे। साथ ही साथ बहुत से सिंह राशि वालों के दाम्पत्य जीवन प्रेम में भी तकरारें चल रही हैं, वहां भी प्रॉब्लम सॉल्व होगी जाते जाते शनि के कारण। साथ ही साथ ऑफिस में आप पावर में हो जाएंगे। सप्तम में शनि जब भी जाते जाते आदमी को पावर दे देता है। यदि आप राजनीति में हैं तो आपको बहुत अच्छा पद भी मिल सकता है, या आप सामाजिक उसमें हैं, या आप एक यूट्यूबर है, सोशल वर्कर है, लोहे सोने चांदी से संबंधित, ईंट रोड़ी बदरपुर से संबंधित कोई व्यापार सिंह राशि वाले कर रहे हैं, या आप व्यापारी हैं जिसमें कर्मचारियों का लेबर वर्क होता है, मशीन का वर्क होता है, किसी मटेरियल रॉ मटेरियल को आप बनाते हैं, तो अब जाता जाता शनि आपके जीवन के अंदर ऑर्डर पे ऑर्डर, काम पे काम में वृद्धि करेगा। यदि आप डॉक्टर हैं, इंजीनियर हैं या कंप्यूटर इंजीनियर है, तो कहीं ना कहीं ये जो जाता जाता शनि है जो कि आपका साल 2025 का शुरुआती चार महीने तक प्रभाव रहेगा, तो ये जाता जाता शनि आपके लिए बड़ा लाभकारी रहेगा। अब इस आप इस स्थिति को बड़ी अच्छी तरह से समझ लेते हैं। तो ये सिंह राशि की कुंडली है, सप्तम भाव में शनि बैठे हैं, जिसका मैंने अभी प्रभाव आपको बताया है। अब क्या होगा कि शनि की कहीं ना कहीं तीसरी दृष्टि आपके नवम भाव पे पड़ रही है, यानी ये नवम भाव है तो यहाँ पर विदेश यात्रा का भाव है, तो विदेश से संबंधित रुके हुए काम सिंह राशि के बनेंगे। विदेश से संबंधित अगर आप विदेश जाना चाहते हैं, उसका कोई प्रपोजल आपने रखा हुआ है तो वो काम बनता हुआ नजर आएगा। यही नवम भाव एजुकेशन का भी होता है, तो विद्यार्थियों के लिए भी ये स्थिति अच्छी है। जाता जाता शनि विद्यार्थी स्टूडेंट को भी कोई अच्छी सफलता दे सकता है, तो स्टूडेंट के लिए भी शनि का गोचर बहुत अच्छा है, यानी जाना बहुत अच्छा है। साथ ही साथ सप्त शनि की सातवीं दृष्टि आपकी राशि पे है। ये दृष्टि जो सातवीं दृष्टि ये बहुत अच्छी हेल्थ के लिए नहीं है, तो सिंह राशि वाले कोई भी व्यसन करते हैं तो सुधर जाओ, संभल जाओ। जाता जाता शनि आपको कोई बीमारी दे सकता है, हेल्थ के इशू दे सकता है, बीपी की प्रॉब्लम, पेट की प्रॉब्लम, हृदय संबंधी प्रॉब्लम या सर से संबंधित कोई प्रॉब्लम दे सकता है। तो आपको एक्सरसाइज, व्यायाम जाते जाते शनि, क्योंकि ये शनि जा रहा है अप्रैल 2025 तक, तब तक एक्सरसाइज जरूर करें, बिल्कुल भी लाइटली ना लें और ऑयली खाना, बाजार का खाना, बुरी आदतें थोड़ा कम ही कर दें, नहीं तो ये जाता जाता शनि हेल्थ के लिए कष्टकारी रहेगा, कुछ ना कुछ आपको बीमारी दे सकता है। साथ ही साथ शनि की दसम दृष्टि आपके चौथे भाव पे, चौथा भाव परिवार का भी होता है, माता पिता का भी होता है, कुटुंब का भी होता है। तो चतुर्थ भाव में होने से आपको थोड़ा वाहन सावधानी से चलाना है, वाहन का एक्सीडेंट हो सकता है। यदि आप वाहन खरीदते हैं तो काला और लाल वाहन बिल्कुल ना खरीदें, आपके लिए नुकसानदायक रहेगा, वाहन पे खर्चा ये करवा सकता है। यानी कि आपको वाहन अगर चलानी है तो बहुत से लोग पी के गाड़ी चलाते हैं, है ना मित्रों, कुछ लोग रात को गाड़ी चलाते हैं, कुछ लोग लॉन्ग ड्राइव पे सब बिना सावधानी बरते हुए बहुत तेज स्पीड में गाड़ी चलाते हैं। यदि आपकी सिंह राशि है तो भाई ये जो चार महीने ना जिसमें शनि जा रहा है तो थोड़ा सा सतर्क हो जाए। कहते हैं ना कि कि सावधानी हटी और दुर्घटना घटी, क्योंकि वाहन से कुछ नुकसान के योग बन रहे हैं और भगवान ना करे कोई नुकसान हो, इसलिए थोड़ी सावधानी रखें। हम आपको अवेयर कर रहे हैं, याद रखिएगा, कोई ये भविष्यवाणी नहीं, ये परमुटेशन कॉम्बिनेशन है, हम आपको अवेयर कर रहे हैं। तो ये जो दृष्टि है ये भी बहुत अच्छी नहीं है। तो कुल मिला के देखा जाए तो शनि आपके करियर के लिए जाता जाता शनि बहुत लाभकारी है, आपको पावर दे देगा, आपको पोजीशन दे देगा, आपको नई नौकरी के योग दे देगा, या आपका बंद काम भी खुलवा देगा। तो उस चीज़ के लिए तो बहुत अच्छा है, यानी करियर के लिए बहुत सपोर्ट करता है, हेल्थ के लिए, और वाहन गाड़ी ड्राइव कर रहे हैं तो थोड़ा उस पर सावधानी रख, रखने की ज़रूरत है। तो और मित्रों ये तो जनरल प्रिडिक्शन है सिंह राशि वालों, यदि आपको अपनी कुंडली में डिग्री के अनुसार, भाव के अनुसार बिल्कुल सटीक जानना है तो आपको seven two one zero one two four two eight nine ये जो मेरा व्हाट्सअप नंबर आ रहा है इसमें हाय हेलो नहीं भेजना, कॉल नहीं करना मुझे, आप व्हाट्सएप करें, नाम, date of birth, time of birth, place of birth ये भेज के आप हल्का सा हमने शुल्क रखा है, वो पे करके बहत्तर घंटों के अंदर आपका नंबर आ जाता है। आप मुझसे टेलीफोनिक बात कर सकते हैं। कॉल बिल्कुल ना करें, कॉल बहुत सारी आती है, उठाना पॉसिबल नहीं है उतना। आपको बस व्हाट्सएप करना है, याद रखिए व्हाट्सएप के माध्यम से आपको जवाब आएगा और हम आपको कॉल करेंगे। जब भी आप मुझे दक्षिणा भेजते हैं तो हमारी तरफ से आपको कॉल आता है। मित्रों, इस कार्यक्रम में बस इतना ही, मुझे दीजिए इजाज़त। जय माता दी।